Hello friends, welcome back to Seema food hut channel. तो मैं सीमा सिंह आज मैं बनाने जा रही हूँ लोगों की पसंदीदा सब्जी आलू कटहल की सब्जी। तो प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं।
तो आलू कटहल सब्जी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ हाफ के जी कटहल। तो मैं कुकर में डाल दी हूँ आधा लीटर पानी। तो अब इसमें मैं डाल दूँगी सारे कटहल को। देखिए हमने सारे डाल दिए। अब मैं इसमें डालूँगी नमक। तो नमक मैं डालूँगी हाफ छोटी चम्मच। और मैं इसमें डाल दूँगी एक पिंच हल्दी। तो हल्दी डालने से इसका कलर बहुत अच्छा हो जाता है। तो मैं अब कुकर की लिड बंद कर दूँगी और गैस का फ्लेम ऑन कर दूँगी और इसे मैंने चढ़ा दिया है गैस पे। तो इसे हमें थर्टी टू फोर्टी परसेंट हमें कटहल को पकाना है, इसलिए मैं एक विसल तक पकाऊंगी। तो देखिए हमारी कुकर की विसल बज गई। तो मैं फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और इसे ठंडा होने का वेट करूंगी। तो देखिए इसकी सारी प्रेशर निकल गई है। तो मैं इसके लिड को खोल दूंगी। और मैं इसे चेक करूंगी। तो देखिए हमारी कटहल एकदम परफेक्ट पकी है। तो मैं इसे अब एक स्ट्रेनर की सहायता से इसका सारा पानी निकाल लूँगी। इस प्रोसेस को करने से कटहल का सारा लेस निकल जाता है। तो अब मैं गैस पे कढ़ाई रख रही हूँ और गैस का फ्लेम ऑन कर रही हूँ। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा ऑयल और मुझे कटहल को अब सेलो फ्राई करना है। तो देखिए इसे थोड़ा सा मैं स्टर कर रही हूँ। देखिए हमारा कटहल थोड़ा थोड़ा भुन रहा है अब। देखिए हमारा कटहल अच्छे से भुन गया। तो मैं इसे अब निकाल लूँगी। देखिए बहुत अच्छा से कटहल भुना है हमारा। तो कटहल की सब्जी वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन की पहली पसंद होती है। तो अब मैं इसमें डालूंगी ऑयल थोड़ा सा। तो हमने इसमें हाफ छोटी चम्मच हमने इसमें तेल डाल दिया।
अब हमने चार बॉयल्ड आलू लिए हैं, जिसे हमने बड़े बड़े टुकड़े में कटहल के शेप में जैसा काटा था वैसा हमने आलू को भी काटा है। तो इसे मैं स्टर कर दूंगी। अब इसमें मैं डालूंगी नमक। तो नमक मुझे अभी अब बस आलू के हिसाब से ही डालना है। तो मैं इसमें हाफ छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ और थोड़ा सा स्टर कर दूंगी। देखिए हमने स्टर कर दिया। अब इसके लिड को बंद कर दूंगी। नमक डालने से थोड़ा मॉइस्चर निकलेगा और आलू उसे ऑब्ज़र्व करेगा। तो देखिए मैं चेक करती हूँ, आलू हमारा थोड़ा थोड़ा भुन गया है। तो आलू हमारा तो पहले से ही पका हुआ है, बस इसे हमें इसका ऊपर से कलर चेंज करना था। तो अब मैं इसे निकाल लूँगी। देखिए हमारा आलू अच्छे से भुन रहा है, तो इसे मैं निकाल लूँगी। ये सारे आलू निकाल लिए। तो अब मैं फिर से इसमें ऑयल डालूंगी। तो हमने इसमें दो बड़े चम्मच हमने ऑयल डाला है। तो अब मैं इसमें सूखे मसाले डालूंगी, जिसमें हमने हाफ छोटी चम्मच जीरा, तेज़पत्ता, दालचीनी और दो छोटी इलायची हमने लिया है। तो इसे मैं डाल दूंगी। तो ये थोड़ा सिजल होने लगेगा, इसे स्टर कर दूंगी। तो सिजल होने लगा। तो मैं इसमें दो बड़े प्याज को हमने चॉप कर लिया, उसे मैं डाल दूंगी। तो हमने थोड़ा स्टर कर दिया इसे। देखिए अच्छे से मिक्स हो गए। और इसे हमें थोड़ा ट्रांसलूसेंट होने तक पकाना है। तो मैं इसके लिड को बंद कर दूंगी। तो चेक करते हैं। देखिए थोड़ा थोड़ा ट्रांसलूसेंट हो गया, इसकी कलर थोड़ी चेंज हो गई है। हमने थोड़ी स्टर कर दिया। तो अब मैं इसमें दो टमाटर को डालूंगी और टमाटर को हमने रफली चॉप किया है। तो देखिए हमने टमाटर रफली किया है चॉप। तो मैं इसमें डाल दूंगी अब हल्दी। तो हल्दी हमने डाला है हाफ छोटी चम्मच, एक चम्मच लहसुन, ग्रेट किए हुए अदरक, एक चम्मच जीरा पाउडर, वन फोर्थ चम्मच गोल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर हाफ छोटी चम्मच। धनिया मैं ज़्यादा नहीं डालती हूँ। ये लाल मिर्च पाउडर हाफ छोटी चम्मच, काश्मीरी मिर्च हाफ छोटी चम्मच, और मैं इसमें नमक डाल दूँगी। नमक मुझे सिर्फ मसाले के अनुसार डालना है, क्योंकि हमने आलू और कटहल का नमक हमने पहले डाल दिया है, तो नमक मैं एक चम्मच डाल रही हूँ। और मुझे इसे अच्छे से चला लेना है। तो देखिए मैं अच्छे से चला रही हूँ, मिक्स कर दूँ दे रही हूँ। तो मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। देखिए इसे दबाते हुए चलाएं जिससे ये थोड़ा सा मैशी हो जाए। देखिए टमाटर प्याज मसाले में अच्छे से मिक्स हो रहे हैं। तो मैं अब इसका लिड बंद कर दूंगी, जिससे थोड़ा सा प्याज मसाला आपस में अपना भुनेंगे, अच्छे से पकेंगे। तो अब देखिए इससे तेल थोड़ा अलग हो गया है। तो मैं इसे तो मैं इसे फिर से दबाते हुए चलाऊंगी। देखिए थोड़ा सा और मैसी हो जाएंगे, ये पक गए हैं, थोड़े मैसी हो जाएंगे। देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो गए। तो मैं इस स्टेज पर डाल दूंगी आलू और कटहल को। ये तो पके हुए हैं ही, बस इसे मसाले के साथ थोड़ा सा पकना है। तो मैं इसे अच्छे से मिक्स करूंगी और इस समय मैं डाल दूंगी इसमें चिकन मसाला। ये टोटली ऑप्शनल है, तो मैं इसमें एक चम्मच डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। मैं कोई ख़ास सब्जी में चिकन मसाला डालती हूँ। तो मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी, जिससे मसाले सब्जियों को अच्छे से कोट हो जाए। तो अब मैं इसके लिड को बंद कर दूंगी। तो मैं इसे 10 मिनट बाद चेक करूंगी। तो देखिए हमारा 10 मिनट हो गया है। तो मैं इसे फिर से चेक लिड लगा दी और 10 मिनट बाद फिर मैं खोली तो देखिए ये सब्जियां हमारी अच्छे से भुन गई है। तो अब मैं इसमें डाल दूंगी पानी। तो पानी मुझ मैं थोड़ा अभी डाल रही हूँ और इसे मिक्स करूँगी। तो देखिए अभी और थोड़ा और डालूंगी। तो ऐसे मैंने पूरे एक ग्लास पानी डाल दिए।
तो अब मैं इसमें डालूँगी कस्तूरी मेथी। तो कस्तूरी मेथी को मैंने हाथों से रब करके डाला है, जिससे खुशबू इसकी अच्छी आती है। तो अब मैं इसमें डालूँगी गरम मसाला। एक चम्मच हमने गरम मसाला लिया है और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी और इसे पाँच मिनट के लिए लिड लगाकर छोड़ दूँगी। तो फ्लेम अभी हमने लो टू मीडियम रखा है। तो इसे मैं अब चेक करती हूँ, हमारा पाँच मिनट हो गया। तो देखिए सब्जियों का कितना अच्छा कलर आया है, कितनी टेस्टी और यमी लग रही है देखने में। इसका टेक्सचर देखिए फ्रेंड्स, है ना लाजवाब हमारी आलू कटहल की सब्ज़ी। देखिए हमारी सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी है, दिख रहा है बहुत ही यमी है। इसका कलर देखिए। देखिए अब मैं इसकी प्लेटिंग करती हूँ। इसे मैं धनिया की पत्ती से हमने इसे डेकोरेट किया है। तो फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी तो आप मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और नीचे मेरा Instagram हैंडल फ्लैश हो रहा होगा, आप वहाँ भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching my video.